हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है के सिंह और मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे k singh vlog चैनल के ऊपर। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही डिफरेंट है। आज की वीडियो होने वाली है honey bee के ऊपर। तो दोस्तों ये जो आप देख देख पा रहे हो ये लकड़ियां हैं और ये मेरे मोहल्ले में मेरे दोस्त के घर पर लकड़ियों के ऊपर एक जो मक्खियों का छत्ता लगा हुआ था। ये आ, फ्लोरिया जो honey bee है, Epis Florea, छोटे साइज़ की जो मक्खी होती है हमारे एरिया में ये कॉमन पाई जाती है। तो ये लकड़ियों के अंदर हमेशा लग जाती है, लकड़ियों के ऊपर लग जाती है या हमारे छोटे मोटे पेड़ों के ऊपर ये लग जाती है। तो मेरा दोस्त बोल रहा था कि हमें जब लकड़ियाँ खींचते हैं तो ये मक्खियाँ काटती है, तो इसको यहाँ से निकालना है। लेकिन दोस्तों मैंने सोचा कि इसको पकड़ेंगे और इसको बॉक्स के अंदर डाल के इसको हम आ, इसको जो हनी है हम बॉक्स में से निकाल लेंगे। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए ये मैं बताता हूँ कि हमारे पास एपिस मेलीफेरा के 400 बॉक्स है और जिनका शहद हम निकालने वाले हैं। दिसंबर के जो एंड में हम उसका हनी निकालना स्टार्ट कर देंगे और उसके बाद उनकी भी बहुत सारी वीडियोस आपको इस चैनल के ऊपर मिलने वाली है। इसलिए अगर आप मधुमक्खी से रिलेटिव काम करते हैं या करना चाहते हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपके पास बहुत सारी मधुमक्खी की जो बी फार्मिंग की वीडियोस है मिलती रहें और अच्छी अच्छी जानकारी आप लेते रहें। यहाँ मेरे पास दो कैप है जिसको बी बैल बोलते हैं। तो ये मेरे पास दो है। एक तो मैं फार्म से लेके आऊँ जो मैंने पहन रखी है और दूसरे वाली जो आप वाइट कलर की देख रहे हो ये मैंने खुद घर पर तैयार की है। तो ये इसलिए तैयार की थी ताकि अगर मक्खियों को पकड़ना हो तो इसके अंदर आसानी से पकड़ सकते हैं। तो इस तरह से देख लीजिए छत्ते के ऊपर मैंने उसका जो हमारी बी बैल है उसका मुंह खोल के छत्ते के ऊपर डाल दिया है और जो कैप है उसको मैं थोड़ा सा ऊपर उठा लेता हूँ, जिससे दोस्तों जो सारी की सारी मक्खियाँ इस बी वेल के अंदर चली जाए उड़ के, और बाद में हम उसका मुंह है जो नीचे से बंद कर लेंगे और पूरी की पूरी मक्खियाँ हम उसके अंदर कैप्चर कर लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मक्खियाँ बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव हो चुकी थी और मेरे हाथ के ऊपर काफ़ी मक्खियों ने काट लिया था, तो जिसके कारण मुझे थोड़े दूसरे कपड़े पहन के आने पड़ेंगे क्योंकि अभी दोपहर का समय था और मक्खियाँ काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो रखी थी। और मैं अभी दूसरे कपड़े पहन के आता हूँ और फुल बाजू के, और जिसमें मक्खियों से बचाव हो सके, क्योंकि ये बहुत तेज़ हो रखी है और ज़्यादा काटेंगी तो नुकसान भी कर सकती है। मक्खी डंक मारने के बाद देख लीजिए दोस्तों इस तरह से ऐसे गिर जाती है और मरने लग जाती है। तो दोस्तों मैं दूसरे कपड़े पहन के आ गया जिससे मक्खियाँ जो मुझे ज़्यादा ना काटे, क्योंकि बहुत ज़्यादा मक्खियाँ काट रही थी, क्योंकि ये जो कॉलोनी है इसकी बहुत स्ट्रॉन्ग है, इसके अंदर बहुत सारी मक्खियाँ हैं और ज़्यादा मक्खियाँ होने के कारण जितनी कॉलोनी स्ट्रॉन्ग होती है उन उतनी ही मक्खियाँ वो ख़तरनाक हो जाती हैं।
तो तो दोस्तों ये जो मक्खियाँ मैंने बिल्कुल सही सलामत बी बेल के अंदर पकड़ ली थी और रानी मक्खी भी इस बी बेल के अंदर आ गई थी और इसमें से आधी मक्खियाँ कुछ बाहर उड़ गई थी, लेकिन रानी मक्खियों के साथ आधी जो मक्खियाँ थी वो मैंने बी बेल के अंदर पकड़ ली थी। और उसके बाद मेरे से यहाँ पर दो बड़ी गलतियाँ होगी जिसके कारण मेरा पूरा का पूरा जो बॉक्स है वो ख़राब हो गया, पूरी की पूरी जो मक्खियाँ वो मर गई थी। तो वो दो गलतियाँ क्या थी वो आपको मैं लास्ट में बताऊंगा, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते रहें। अगर आप भी एपिस सिराना या Epis Florea का या कोई भी मधुमक्खी का जो कॉलोनी है उसको बॉक्स में, बॉक्स के अंदर डालना चाहते हो तो उसको आप आसानी से डाल सकते हैं। बस जो मैंने दो गलतियां की है वो नहीं करेंगे तो आ, कोई भी मधुमक्खी, किसी भी टाइप की मधुमक्खी हो, उसको आप आसानी से बॉक्स के अंदर डाल सकते हैं और आसानी से। हमारे एरिया के अंदर ज़्यादातर जो मधुमक्खी पाई जाती है वो दो तरह की पाई जाती है। एक तो ये जो छोटे वाली मक्खी होती है Epis Florea, और दूसरी जो नहरों के किनारों पर पाई जाती है बड़े वाली, जिसको इंग्लिश में एपिस डोरासाटा कहते हैं और इसका अगर हमारे पंजाबी में इसको डूमना मखियाल भी बोलते हैं। एपिस डोरासाटा का जो मक्खी का साइज़ है वो बहुत बड़ा होता है और अगर ये काट लेती है तो वो डायरेक्ट आंखों के ऊपर अटैक करती है और ज़्यादा मक्खियाँ काटने से बंदे की जान भी जा सकती है। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर जो मैं पकड़ी हुई है छोटी वाली मक्खियाँ Epis Florea, इनको मैं डालने वाला हूँ एपिस मेलीफेरा के बॉक्स के अंदर। तो दोस्तों पहले सबसे पहले हम जो इसका ब्रूड वाला एरिया वो काट लेंगे। ब्रूड वाला एरिया हम नीचे से काट लेंगे और हनी को हम अलग कर लेंगे। उसके बाद जो हमारा ब्रूड वाला छत्ता रहेगा उसको हम फ्रेम के अंदर डाल के उसको रस्सी से बांध देंगे और उसके बाद इसको हम बॉक्स के अंदर लगा देंगे। और साथ ही साथ मैंने क्या किया है, इनको जो भोजन देने के लिए, फीड देने के लिए मैंने चीनी का एक मिक्सचर बनाया है और उसके अंदर बॉक्स के अंदर रख रहा हूँ, और जिससे दोस्तों इनको जो खाना है वो प्रोवाइड होता रहे, फीड इनको मिलती रहे। तो दोस्तों ये एक्सपेरिमेंट मैं पहली बार कर रहा हूँ Epis Florea के ऊपर। तो Epis Florea को मैं डाल रहा हूँ एपिस मेलीफेरा के बॉक्स के अंदर। तो यहाँ पर मैंने छत्ते को बांधना स्टार्ट कर दिया फ्रेम के अंदर और यहाँ पर इनकी जो छत्ता है इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा ब्रूड है, काफ़ी ज़्यादा जो बच्चे इसके अंदर से निकलने वाले हैं। हम यहाँ पर छत्ता लगा रहे थे फ्रेम के अंदर और यहाँ पर दो बंदे आ चुके हैं चोरी करने के लिए और यहाँ से हनी चोरी होना स्टार्ट हो चुका है। तो बंचदीप मेरी लड़की है, इसको हनी बहुत पसंद है और ये हनी बहुत ज़्यादा खा लेती है।
तो दोस्तों अभी मैं आपको बता देता हूँ मैंने क्या गलतियाँ की और जिसके कारण मेरा पूरा का पूरा जो Epis Florea की मक्खियों का जो बॉक्स था वो ख़त्म हो गया था, पूरी की पूरी मक्खियाँ मर गई थी। तो ये जो सबसे पहले तो आपको बताता हूँ, ये जो टाइम है ये है जुलाई का टाइम है और जुलाई के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा गर्मी होती है और हमारी साइड में फूल बहुत कम मिलते हैं। तो हम Epis Melifera जो honey bee है उसको हम जब ऑफ सीजन होता है तो हम उसको चीनी देते हैं। तो मैंने भी यही किया कि इसके जो हनी है वो निकाल लिया और इसके बॉक्स में चीनी का घोल रख दिया। लेकिन दोस्तों इन्होंने पहले कभी भी जो चीनी का घोल वो नहीं खाया था, फीड के रूप में इन्होंने नहीं यूज़ किया, तो इन्होंने वो जो चीनी का घोल था वो नहीं इन्होंने लिया। तो जिस कारण से ये भूख के कारण जो इसका ब्रूड था वो भी मर गया और जो मक्खियाँ थी वो भी मरना स्टार्ट हो गई, क्योंकि दोस्तों इसकी आधी मक्खियाँ तो उड़ गई थी और जिसके कारण फ्लावर प्रॉपर मात्रा में ना होने के कारण जो ये मक्खियाँ वो शायद नहीं बना पाई और धीरे धीरे जो मेरा बॉक्स है वो ख़त्म हो चुका था। अगर दोस्तों मैं इसको हनी के साथ में ही बॉक्स के अंदर छत्ते को लगा देता तो शायद ये मक्खियाँ नहीं मरती और पूरा का पूरा जो मेरा बॉक्स है वो चालू हो जाता। लेकिन दोस्तों मेरे से गलती होगी कि मैंने पूरा का पूरा शहद है जो निकाल लिया था और खाली छत्ता डाल दिया और चीनी उसके अंदर डाल दिया था। तो दोस्तों जो ये Epis Florea मक्खियाँ हैं इन्होंने पहले कभी चीनी का फीड लिया नहीं, इसलिए इन्होंने काफ़ी लेट कर दिया और जब तक इन्होंने फीड उठाना स्टार्ट किया तब तक जो मेरा मक्खियों का बॉक्स था वो ख़त्म होने लग गया और ख़त्म हो गया। तो दोस्तों अभी बारी है गलती नंबर दो की जो मैंने की है, वो ये है कि आ, कभी भी अगर हम किसी भी मधुमक्खी को, चाहे वो Epis Florea हो, चाहे सिराना हो, चाहे कोई भी हमारे इंडिया की मक्खी हो जिसको हम बॉक्स के अंदर डालना चाहते हैं, उसको उसी टाइम ही बॉक्स के अंदर डालें जब जो फ्लावर का सीज़न चल रहा हो। क्योंकि दोस्तों अगर ऑफ सीज़न के अंदर हम इनको बॉक्स के अंदर डालते हैं और उस टाइम हनी नहीं आ रहा होता, क्योंकि दोस्तों इनको हनी के बिना जो इनका जीना मुश्किल है और चीनी ये जल्दी जल्दी लेती नहीं है। तो अगर हम इसको फ्लावर के सीज़न में बॉक्स के अंदर डालते हैं तो इनको कोई दिक्कत नहीं आती, कोई परेशानी नहीं आती। ये प्रॉपर फीड अपनी बॉक्स के अंदर लेके आती रहती है और जो बॉक्स को है वो डेवलप करती रहती है और कॉलोनी को बढ़ाने लग जाती है। तो यहाँ पर हनी तो इसका पूरा का पूरा हमने निकाल लिया, हमारा वंशदीप खा गया और कुछ हमारे घर वाले खा गए। तो हनी निकालने के कारण जो मक्खियों को फीड है वो नहीं मिली और जो छोटे छोटे बच्चे थे उनकी भी जो फीड है वो पूरी नहीं हुई और नया ब्रूड भी मरने लग गया और जो पुरानी मक्खियाँ थी वो भी धीरे धीरे मरने लग गई। क्योंकि उस टाइम के अंदर हमारे एरिया में फ्लावर काफ़ी मात्रा में नहीं होती, कहीं कहीं एक आधा जो फूल है वो मिलता है। तो उसी कारण वो फीड की कमी के कारण जो मेरा बक्सा था Epis Florea मधुमक्खी का वो ख़त्म हो गया। दोस्तों मुझे बहुत दुख है कि मेरे कारण एक कॉलोनी जो मधुमक्खियों की वो आ, मर गई और ख़त्म हो गई। आ, ये वीडियो डालने का मेरा मेन मकसद यही है कि अगर कोई भी नया बंदा मधुमक्खियों को बॉक्स के अंदर डालना चाहता है तो उससे वो मक्खियाँ मरे ना और उन मक्खियों को वो आ, उनको बढ़ा सके, उसकी और कॉलोनियाँ बना सके। तो ये मेरी वीडियो बनाने का मेन मकसद है। तो दोस्तों आने वाली वीडियो के अंदर हम Epis Mellifera की फार्मिंग के बारे में आपको काफ़ी सारी वीडियो लाने वाले हैं। तो अगर आप मधुमक्खी पालन में रुचि रखते हैं, इंटरेस्टेड हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन के बटन को दबा देना, जिससे दोस्तों आपके पास हमारी नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे सबसे पहले। एक चीज़ आपको बता देता हूँ कि जो Epis Florea मधुमक्खी है, इनको हम हनी प्रोडक्शन के लिए, हनी के बिजनेस के लिए बॉक्स के अंदर नहीं रख सकते, क्योंकि इनका जो शहद की प्रोडक्शन है बहुत कम है। लेकिन दोस्तों इसको अगर पॉलिनेशन के लिए रखना चाहते हैं किसी भी क्रॉप के ऊपर तो बहुत अच्छे से काम करती है। हनी तो ये नहीं बनाती, लेकिन जो हमारी फसलें हैं उसका पॉलिनेशन बहुत अच्छे से कर देती है, जिससे हमारी जो फसलें हैं उसका प्रोडक्शन है वो बढ़ जाता है। तो दोस्तों अगर आप हनी प्रोडक्शन के लिए मक्खी रखना चाहते हो तो सबसे बेस्ट मक्खी है जो Epis Mellifera है, जो इटालियन मक्खी है, तो वो हनी प्रोडक्शन के लिए बहुत ही बढ़िया है। हमारे पास Epis Mellifera मधुमक्खी के 400 बॉक्स है जो इस टाइम पर लगे हुए हैं सरसों के सीज़न के ऊपर। तो बेरी का हमारा सीज़न ख़राब हो गया था और अभी लगे हुए सरसों के ऊपर। और सरसों के ऊपर जो सीज़न एंड होने के टाइम पर आपको दिखाऊंगा कि 400 बॉक्स से हमको कितना प्रॉफिट हुआ है और कितना जो 400 बॉक्स को संभालने के लिए हमारा खर्चा हुआ है। ये वीडियो मैंने शूट की थी जुलाई के अंदर और इसके ऊपर जो एडिटिंग कर रहा हूँ वो मैं कर रहा हूँ नवंबर 2021 के अंदर। तो नवंबर की आज 27 तारीख है, तो आज इसकी मैं एडिटिंग कर रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आपका कोई भी सुझाव हो या आप इस वीडियो के बारे में कुछ पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। और अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है, इसका कोई पैसा नहीं है। तो दोस्तों फिर हाजिर होंगे हम एक नई वीडियो लेके, तब तक के लिए नमस्कार।